गृहिणी कार्यक्रम देखने वाले सभी दर्शकों को हमारा नमस्कार। आज गृहिणी कार्यक्रम में हम बात करेंगे स्ट्रेस विषय पर और हमारे सवालों का जवाब देने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं जयपुर गोल्डन हॉस्पिटल दिल्ली के senior psychiatrist doctor Himanshu Saxena और साथ में मौजूद हैं संगीत विशेषज्ञ और सितार वादक श्री परिमल सदाफल जी। आप दोनों का मैं स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। इंसान अपनी उम्र के कई दौर से गुजरता है। जाहिर सी बात है कि जब यंग एज में है और उस टाइम उसको कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वो बहुत जल्दी सोल्यूशन ढूंढ लेता है और अपने मन मुताबिक सोल्यूशन ढूंढ लेता है। वृद्धावस्था लेकिन एक ऐसी अवस्था होती है जिसमें आसानी से इस तरह की चीज़ें ना तो हम सुन पाते हैं ना बजा बजा पाते हैं ख़ास तौर से। तो जो बुज़ुर्ग लोग हैं हमारे घर में, दादा दादी हैं, नाना नानी हैं, उन लोगों को अगर डिप्रेशन हो जाता है, उन लोगों को अगर स्ट्रेस होता है तो वो किस तरीके से संगीत के ज़रिए अपना स्ट्रेस बाहर निकाल सकते हैं? वो क्या चीज़ ऐसी है जो सुन सकते हैं?
ऐसा है शास्त्रीय पूरा संगीत ही जो है इस इस काफ़ी सारी दूसरी शैलियाँ निकली हैं जो शास्त्रीय संगीत पे ही आधारित हैं। और लोगों की टेस्ट भी मुख्तलिफ़ होती हैं। उसमें भजन हैं और गज़लें हैं और बाकी कुछ लोक संगीत के भी बहुत सारे ऐसे प्रकार हैं जो जो मन को बहुत शांति पहुंचाते हैं। कुछ प्रकार तो उनमें से अब लुप्त भी हो रहे हैं, तो कोशिश ये होनी चाहिए कि इन प्र, इन सब प्रकारों को आगे लाया जाए और इनको जो है लुप्त होने से बचाया जाए।
ये तो बात हुई परिमल जी संगीत की, लेकिन अब हम मुखातिब होंगे डॉक्टर साहब आपसे और जी प्लीज़।
इसमें मैं इन्हीं की बात थोड़ी सी आगे बढ़ाऊँगा।
हम्म।
ओल्ड एज में जैसे आपने कहा कि कई बार क्षमताओं की में कमी हो जाती है, जैसे उतना हियरिंग नहीं है, आदमी सुन नहीं सकता, लेकिन मन में तो गुनगुना सकता है, थिंकिंग तो है, थॉट्स में तो गाना गा सकता है, थॉट्स में तो संगीत से संबंधित रह सकता है। तो वो भी एक तरीका है अपने मन के भावनाओं को बाहर निकालने का।
बाहर निकालने का। ये तो बात हुई डॉक्टर साहब संगीत से जुड़ी हुई कि किस तरह इसके माध्यम से हम अपने मन के भावों को बाहर निकाल सकते हैं, लेकिन अगर मेडिकल एस्पेक्ट इसका देखें तो आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? ख़ास तौर से आपको बीच में रोक रही हूँ वृद्धावस्था से जुड़े हुए लोगों के लिए और महिलाओं के लिए, क्योंकि बहुत बार होता है कि घर में महिलाएं ही हैं जो अपनी प्रॉब्लम को ना तो शेयर कर पाती हैं और ना ही अपने लिए वो टाइम निकाल पाती हैं। तो संगीत के अलावा वो और कौन-कौन से तरीके हैं जिनके ज़रिए एक महिला और वृद्ध लोग अपने तनाव को बाहर निकाल सकते हैं?
देखिए, एक बहुत अच्छा साधन है जिसे बुक रीडिंग कहते हैं। आप किताबें पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छी अच्छी उपन्यास हैं, बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ हैं जिनको आप पढ़ के अपने मन को हल्का कर सकते हैं।
हम्म।
कई बार उन कहानियों में आप ही की व्यथा लिखी होती है तो आप उसे रिलेट भी कर सकते हैं और मन की भावनाएं आपको लगता है जैसे बाहर पिघल के निकल रही हैं। उसके अलावा वृद्ध लोगों में कई बार उतना देखने की भी कमी हो जाती है, अगर नहीं है तो वो भी किताबें पढ़ के ये चीज़ कर सकते हैं। और अगर देखने की कमी है तो आजकल टेलीविज़न एक माध्यम है जिसमें आप सुन के, देख के, क्योंकि वो एक बड़ी चीज़ होती है, उसमें बहुत बारीक अक्षर नहीं होते, पढ़ना नहीं पड़ता है, तो उसमें भी अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ति कर सकते हैं।
बारीक नहीं होते हैं, हाँ।
क्योंकि आजकल मेजॉरिटी सीरियल्स जो हैं वो डिप्रेशन वाले आ रहे हैं और या सास बहू के रिश्ते के ऊपर आ रहे हैं, तो उसमें वो अपनी भावनाओं को उसमें शायद कहीं ढूंढ पाएँ और उनका वेंटिलेशन हो पाए।
ज़्यादातर।
इसके अलावा जो वॉक्स, जैसे मॉर्निंग वॉक में ओल्ड लोग मॉर्निंग वॉक में जाते हैं, तो वो एक समय होता है जब उनकी एज ग्रुप के और भी वृद्ध लोग उनके साथ में होते हैं, तो जो एक अकेलापन होता है जो बच्चों से नहीं मिल रहा होता क्योंकि बच्चे बिज़ी होते हैं, तो वहाँ पर वो वॉक्स के लिए जाएं, साथ में आपस में बातें भी करें, गप्पें लड़ाएं, अपना दुखड़ा नहीं रोएं, लेकिन अच्छी ऐसी बातें करें जिसमें एंजॉय कर सकें। पार्क में बैठें, ये नहीं कि खाली वॉक की और वापस आ गए, पार्क में बैठें और उसमें समय बिताएं, आपस में अपने हम उम्र दोस्तों के बीच में समय बिताएं, उनसे बातें करें। और कई बार आप वहाँ पर अपनी समस्याओं को भी डिस्कस कर सकते हैं। और कई बार आपको लगता है कि खाली आप अकेले नहीं हैं उस समस्या से, बहुत बार लोग इसलिए भी परेशान होते हैं शायद मैं ही अकेला हूँ जो इस समस्या से ग्रसित हूँ, मेरे ही बच्चे ठीक नहीं हैं, बाकी तो सबके बच्चे ठीक हैं।
सबके ठीक है।
लेकिन जब आप देखेंगे कि हर घर में वही प्रॉब्लम्स है तो आपको लगेगा कि ये शायद प्रॉब्लम नहीं, शायद बच्चों की मजबूरी भी हो सकती है कि वो उतना टाइम नहीं दे पा रहे हैं आपको, तो आप बच्चों को भी ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ पाएंगे।
हम्म। नहीं दे पा रहे। कहीं ना कहीं जब हम अपनी बात किसी दूसरे से कहते हैं और उसकी सुनते हैं तो मन में अचानक एक कंपैरिजन सा आ जाता है, अरे नहीं मेरी हालत उतनी ख़राब तो भी नहीं है, दुनिया में तो और भी बहुत कुछ हो रहा है। तो शायद कहीं ऐसा लगता है कि अपने आप ही हम अपने आप को कंसोल करना शुरू कर देते हैं कि उतनी ख़राब स्थिति नहीं है जितना कि हम सोच रहे हैं।
बिल्कुल ऐसा लगता है कि दुनिया में जब इतना गम भरा हुआ है तो मेरा तो बहुत थोड़ा सा गम है, तो इसलिए आदमी को लगता है चलो मैं उनसे बेटर हूँ और खुश हो जाता है वो।
हम्म। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आज आपने स्ट्रेस को दूर करने के जो भी उपाय बताए और परिमल जी आपने संगीत के ज़रिए स्ट्रेस को दूर करने के जो भी उपाय बताए हैं और जो कुछ भी आज आपने हमें बजाकर बताया है, उससे उम्मीद करते हैं कि हमारे सभी दर्शकों को बहुत लाभ पहुंचा होगा।